नमस्ते, welcome to Indian Lazeez food and art. आज की हमारी रेसिपी है चूरमा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने तीन कटोरी आटा लिया है। अब हम इसका एक सॉफ्ट सा आटा गूंद लेंगे। हमें इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के सॉफ्ट आटा गूंदना है। जिस तरह से हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं, वैसा ही सॉफ्ट आटा हमें चूरमे के लिए गूंदना है। चूरमा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है। ये हरियाणा और राजस्थान की बहुत ही फेमस रेसिपी है, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है। आटा गूंद के बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हमें इसकी रोटी बनानी है। रोटी हम बनाएंगे जिस तरह से हम नॉर्मली घर में रोटी बनाते हैं, उससे हमें मोटी रोटी बनानी है, पतली रोटी नहीं बनानी। हमें इसके लिए मोटी रोटी बनानी होती है, तो हम इसके लिए मोटी सी रोटी बना लेते हैं। अब हम रोटी को अच्छी तरह से सेक लेंगे। मैंने यहाँ पर चार रोटी बनाई है चूरमे के लिए। आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रोटी बना सकते हैं, जितना आपको चूरमा बनाना है उस हिसाब से आप रोटी बना लें। रोटी बनाने के बाद चूरमा बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। मैंने यहाँ पर सारी रोटी बनाकर तैयार कर ली है। अब मैं एक मिक्सर का जार लूँगी और उसके अंदर छः चम्मच चीनी डालूँगी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चूरमा कम मीठा या ज़्यादा मीठा बना सकते हैं। अब हम पिसी हुई चीनी को अलग से एक प्लेट में निकाल लेंगे। फिर हम इसी जार के अंदर रोटी तोड़ के डालेंगे। मैंने यहाँ पे चार रोटी बनाई है। ये चारों रोटी हम तोड़ के जार के अंदर डाल देंगे। आप हाथों से भी तोड़ के रोटी को मैश करके चूरमा बना सकते हैं, पर जब हम मिक्सर में बनाते हैं तो बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही बारीक चूरमा बनता है, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। हमने रोटी पीस ली है, मैं इसे एक प्लेट में निकाल दूंगी। इसी तरह की बारीक रोटी हमें पीसनी है। अब मैं इसके अंदर पिसी हुई चीनी डाल दूंगी। फिर मैं इसके अंदर देसी घी डाल दूंगी। चूरमा हमेशा घी में ही बनाया जाता है, तो आप इसके अंदर कभी भी रिफाइंड ऑयल या डालडा ना डालें, इसमें घी ही डालें। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं बिना लड्डू बनाए, पर हम इसके लड्डू बना रहे हैं। हम इसे लड्डू बनाकर सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, पर चूरमा जो है वो इसी तरह से बनता है, वो इसी तरह से सिंपल बनता है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप भी इस आसान सी रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें।
ये बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। चूरमे का प्रसाद भगवान को भी चढ़ाया जाता है, तो आप भगवान को प्रसाद चढ़ाएं, खुद खाएं, अपने परिवार में सबको खिलाएं।